वायरिंग में थोड़ा एक मिस हो गया था, जो कि मैंने यहाँ पे आपको बता दिया था कि किस प्रकार से इसको एक्सचेंज कर लेना है, फिर ये आपको अच्छा से वर्क करेगा। और मैंने आपको यहाँ पे ये भी बताया था कि यहाँ पे जो दो रेक्टिफायर है, इसमें आप एक ही Transformer से दोनों को कैसे चला सकते हो। तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए, फिर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक Electronics. और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इस एम्पलीफायर का कंप्लीट वायरिंग करके आपको दिखाने वाले हैं। और ये जो एम्पलीफायर है दोस्तों, टी डी ए बहत्तर पैंसठ dual channel amplifier board है और इसके साथ यहाँ पे पैंतालीस अंठावन बेस टेबल बोर्ड आता है। इसका कनेक्शन मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए, फिर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि इस दोनों बोर्ड का कनेक्शन किस प्रकार से किया जाता है। आप चाहे तो बिना बेस टेबल का भी इस एम्पलीफायर को यूज कर सकते हो, लेकिन एम्पलीफायर के साथ अगर बेस टेबल बोर्ड लगा रहता है तो साउंड का क्वालिटी जो होता है काफ़ी अच्छा हो जाता है। तो आइए इसका वायरिंग करना हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बेस टेबल का ये जो बोर्ड है इसके थोड़ा डिटेल्स के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे बेस और ट्रेबल के लिए आप पोटेंशियोमीटर लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं पोटेंशियोमीटर यूज करने वाला हूँ हंड्रेड के का, जो कि डुअल चैनल का है। तो यहाँ पर मैं वायर के थ्रू इसमें कनेक्शन करने वाला हूँ। अगर आप वायर यूज नहीं करना चाहते हैं तो डायरेक्ट पोटेंशियोमीटर को इस प्रकार से आप बोर्ड में लगाकर सोल्डरिंग कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे वायर के थ्रू इसमें सोल्डरिंग करने वाला हूँ, क्योंकि अगर हम इसको किसी कैबिनेट में लगाएंगे तो बहुत ही अच्छे से ये फिक्स हो जाएगा। तो आइए फटाफट से हम इस बेस और ट्रेबल के लिए इस दोनों पोटेंशियोमीटर का कनेक्शन कर लेते हैं। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पे इस बेस टेबल बोर्ड में इस पोटेंशियोमीटर का कनेक्शन कर लिया है। तो ये वाला पोटेंशियोमीटर बेस के लिए हो जाता है और ये पोटेंशियोमीटर ट्रेबल के लिए हो जाता है। और इसमें मैं वॉल्यूम के लिए जो पोटेंशियोमीटर यूज करने वाला हूँ वो सैंतालीस के का मैं यूज करने वाला हूँ। तो ऑडियो इनपुट हम ऑडियो पैनल के थ्रू इसमें देने वाले हैं। तो इसमें एक कनेक्टर होता है जो कि कुछ इस प्रकार का होता है। तो बीच वाला हमेशा जो कनेक्टर का ग्राउंड होता है और दोनों साइड वाला लेफ्ट और राइट होता है। तो यहाँ पे बीच वाले वायर को मैं साइड कर लूँगा और साइड वाला दोनों वायर को ये पोटेंशियोमीटर में मैं कनेक्शन कर दूंगा। तो यहाँ पे देखिए, मैंने ऑलरेडी तीसरे वाले दोनों पिन को आपस में शॉर्ट कर दिया है, क्योंकि ये दोनों ग्राउंड होता है, बीच वाला दोनों आउटपुट होता है, साइड वाला दोनों इनपुट होता है। तो यहाँ पे बीच वाले वायर को छोड़कर दोनों साइड वाले वायर को इस पोटेंशियोमीटर के पहले वाले पिन में कनेक्शन कर देना है। इस प्रकार से कनेक्शन कर देना है। जो पोटेंशियोमीटर का पहला नंबर पिन होगा और जो बीच वाला वायर होगा उसको हम पोटेंशियोमीटर के तीसरे नंबर पिन में कनेक्शन कर देंगे, जहां पे मैंने दोनों पिन को एक साथ शॉर्ट किया था।
इस प्रकार से ऑडियो इनपुट का जो कनेक्टर होता है इसका कनेक्शन हो गया है, यहाँ पे आप देख लीजिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए दो पॉइंट खाली रह जाते हैं इस पोटेंशियोमीटर के, तो ये दोनों लेफ्ट राइट आउटपुट होगा और ग्राउंड यहाँ से ले लेंगे। तो यहाँ पर मैं तीन वायर का कनेक्शन करके आउटपुट निकाल लूँगा। तो यहाँ पे देखिए ये जो वायर है इसको मैं यहाँ पे बीच वाले को छोड़ दूंगा और दोनों साइड वाले को लेकर पोटेंशियोमीटर के बीच वाले में मैं कनेक्शन कर दूंगा। ये दोनों साइड वाला वायर को मैंने इस पोटेंशियोमीटर के बीच वाले में मैंने कनेक्शन कर दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे इसका कनेक्शन कर दूंगा ग्राउंड के साथ। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस प्रकार से मैंने इस पोटेंशियोमीटर में कनेक्शन कर लिया है। ये जो कनेक्टर है तो ये कनेक्टर चला जाएगा Audio Module में। तो जब यहाँ से ऑडियो इनपुट होगा इसमें तो यहाँ से ये आउटपुट करेगा। तो ये तीन वायर यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसमें बीच वाला ग्राउंड है, बाकी ग्रीन और ये जो व्हाइट है ये हमारा लेफ्ट राइट आउटपुट होगा। तो इस तीन वायर को हमें कहाँ कनेक्शन करना है, यहाँ पे जो ऑडियो इनपुट के लिए मैंने आपको बताया था यहाँ पे कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने ऑडियो इनपुट का कनेक्शन कर दिया है और इसमें मैंने एक चीज़ देखा है कि जो ग्राउंड वाला प्रिंट है ये कहीं पे ग्राउंड के साथ कनेक्टेड नहीं है, तो यहाँ पे बिना ग्राउंड को भी ये वर्क करेगा। तो यहाँ पे क्या होता है कि जैसे इसमें ग्राउंड यहाँ पे आता है तो ये वाला ग्राउंड चला जाएगा ऑडियो पैनल में और ऑडियो पैनल के थ्रू इसमें ग्राउंड मिल जाएगा। तो ऐसे में ये काम चल जाएगा। अगर किसी भी प्रकार का हमिंग या नॉइस आता है तो यहाँ पे इस वायर को लेकर ग्राउंड में हम कनेक्ट कर देंगे, नहीं तो इसको ऐसे ही छोड़ सकते हो। तो ये तो हो गया इसमें ऑडियो इनपुट का। इसके बाद यहाँ से और आउटपुट के लिए यहाँ से निकालेंगे तो यहाँ से तीन वायर लेंगे और इस एम्पलीफायर में इनपुट देंगे। यहाँ से मैंने तीन वायर का कनेक्शन कर लिया है, तो बीच वाला ग्राउंड हो जाएगा और ये दोनों लेफ्ट और राइट हो जाएगा। इसका ग्राउंड ग्राउंड के साथ कनेक्टेड है। यहाँ पे देखिए ये जो ग्राउंड है ये जंपर के थ्रू यहाँ पे आया हुआ इस कैपेसिटर में और ये कैपेसिटर ग्राउंड है, तो ये चला जाएगा इस Amplifier Board में। तो यहाँ पर मैं इस तीन वायर को ऑडियो इनपुट के लिए देखिए इस Amplifier Board में यहाँ पे तीन पॉइंट दिए गए हैं। अगर पीसीबी को इस प्रकार से अगर रखते हैं तो यहाँ पे ये ऑडियो इनपुट के लिए होता है। तो यहाँ से जो आउटपुट करेगा तीन वायर, तो इस तीन वायर को हमें यहाँ पे डायरेक्ट सोल्डिंग कर देना है। देखिए नीचे वाले पे जिस प्रकार से यहाँ से लेफ्ट राइट और ग्राउंड आउटपुट हुआ है उसी प्रकार से यहाँ पर मैंने कनेक्शन इसका कर दिया है। बहुत ही सिंपल है। तो इस प्रकार से यहाँ से जो ऑडियो आउटपुट होगा तो इसमें इनपुट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे इसमें पावर सप्लाई देने के लिए हमें सिर्फ 12 वोल्ट चाहिए, ना कि डुअल पावर सप्लाई चाहिए। ये बोर्ड नॉर्मली 12 वोल्ट से ऑन हो जाता है। तो यहाँ पर मैं 12 वोल्ट सप्लाई देने के लिए यहाँ से दो वायर निकालूंगा।
तो यहाँ पे दोस्तों मैंने दो वायर को निकाल लिया है, जो ये पावर सप्लाई के लिए इस बोर्ड में होगा। तो यहाँ पे जो आप ब्राउन कलर का देख सकते हैं, इसमें प्लस जाएगा और जहाँ पे आप ब्लैक कलर देख सकते हैं, यहाँ पे ये माइनस जाएगा। तो इसको बोर्ड में कहाँ पे कनेक्शन करना है, और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ दोस्तों कि इस बोर्ड में दो रेक्टिफायर लगे हुए हैं। तो इसमें आप बारह जीरो बारह पाँच एम्पियर का Transformer यूज करें। उसके बाद एक छोटा सा ऑप्शन और दिया गया है जो आप इसमें बारह वोल्ट के लिए यूज कर सकते हो। देखिए, एक तो आप बारह जीरो बारह यहाँ पे आप सप्लाई दे सकते हो और जीरो बारह का कनेक्शन यहाँ पे कर सकते हो, जो छोटा सा रेक्टिफायर बना हुआ है अठहत्तर जीरो पाँच रेगुलेटर के लिए। लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ बारह जीरो बारह का Transformer यूज करने वाला हूँ, इसीलिए मैं इस रेक्टिफायर को यूज नहीं करने वाला हूँ। लेकिन एक बात ये भी है कि जब तक आप ये रेक्टिफायर यूज नहीं करेंगे तो इस रेगुलेटर में पावर सप्लाई नहीं आएगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, तो इस रेजिस्टेंस के इस वाले पिन में हम इसका प्लस का कनेक्शन कर देंगे यहाँ पे, और ग्राउंड का जहाँ पे कनेक्शन होगा वहाँ पे इसका ग्राउंड कर देंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने ये जो बीटी बोर्ड का जो पावर सप्लाई का जो वायर आता है, मैं यहाँ पे कनेक्शन कर दिया है। देखिए, तो प्लस वाला इस रेगुलेटर के पहला नंबर पिन में जाएगा और ये वाला ग्राउंड में चला जाएगा। लेकिन आपको यहाँ पे थोड़ा सा मॉडिफाई करना होगा पावर सप्लाई के सेक्शन में। मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको क्या करना है। एक छोटा सा वायर का टुकड़ा लेना है, बारह जीरो बारह का कनेक्शन यहाँ पे होगा, बारह जीरो बारह। तो यहाँ पे जो ग्राउंड वाला वायर है इसके थ्रू मैं यहाँ पे इस कैपेसिटर के ग्राउंड वाले में कनेक्शन कर लूंगा। तो देखिए यहाँ पे ये जो हमारा प्रिंट आ रहा है, मैं यहाँ पे कैपेसिटर का जो पॉइंट आता है जीरो वाला पे, वहाँ पे एक जंपर लूंगा। उसके बाद यहाँ पे जो कैपेसिटर लगा हुआ है, जैसे यहाँ पे देखिए ये जो कैपेसिटर लगा हुआ है इसके माइनस वाले पे डाल देना है। तो इसमें क्या है कि यहाँ पे मेन पावर सप्लाई से इसको ग्राउंड मिल गया। अब इसको 12 वोल्ट देना है, तो फिर से हम एक जंपर लेंगे। एक और जंपर यहाँ पर मैंने ले लिया है और यहाँ पे देखिए ये जो दो मेन कैपेसिटर लगे होते हैं, तो बीच वाला माइनस और ये प्लस, ये दोनों मिलके ग्राउंड हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे देखिए एक साइड से हमारा माइनस हो जाता है और एक साइड से हमारा प्लस हो जाता है। तो यहाँ पे ये वाला जो आप पॉइंट देख सकते हो कैपेसिटर का, यहाँ पे जहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे ये वाला पॉइंट से आपको लेना है और डायरेक्ट इस कैपेसिटर पे डाल देना है, जहाँ पे मैंने आपको दिखाया था। देखिए ये जो कैपेसिटर इसके प्लस वाले पे डाल देना है। तो इससे होगा ये कि यहाँ से जो 12 वोल्ट आएगा इस कैपेसिटर में जाएगा और इस कैपेसिटर से 12 वोल्ट जाएगा इस बोर्ड में और यहीं से 12 वोल्ट चला जाएगा इस वोल्टेज रेगुलेटर में, जहां से 5 वोल्ट आउटपुट होगा।
अगर आपके पास छोटा सा Transformer है तो ऐसा जंपर ना लगा के आप डायरेक्ट यहाँ पे पावर सप्लाई दे सकते हो, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन यहाँ पर मैं जो Transformer यूज करने वाला हूँ इसमें सिर्फ बारह जीरो बारह का ही लूप निकला हुआ है, जीरो बारह का नहीं है। तो यहाँ पर मैं सिर्फ बारह जीरो बारह पे कनेक्शन करूँगा तो इस जंपर के थ्रू इसमें चला जाएगा। देखिए यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि इसमें दो रेक्टिफायर बने हुए हैं, लेकिन मैं यहाँ पे इस रेक्टिफायर को यूज नहीं करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैंने जंपर के थ्रू इसमें मैंने पावर सप्लाई दे दिया है। इसके बाद हमें क्या करना है कि इस Audio Module में पाँच वोल्ट पावर सप्लाई देने के लिए हम यहाँ से एक कनेक्टर ले लेंगे और ये जो वोल्टेज रेगुलेटर है इसके तीन नंबर पिन में प्लस का कनेक्शन करेंगे। यहाँ पे इस प्रकार का ये कनेक्टर है जो पावर सप्लाई के लिए हम इसमें यूज करने वाले हैं। यहाँ पे जो कनेक्टर है इसमें दो वायर है, तो वोल्टेज रेगुलेटर का जो तीसरा नंबर पिन है यहाँ पे, ये तीसरा नंबर पिन कहाँ पे आता है, देखिए ये वाला यहाँ पे आ जाता है। और ये जो ग्राउंड वाला वायर है दोस्तों उसको हमें इस कैपेसिटर के ग्राउंड पे कनेक्शन कर देना है। देखिए तो यहाँ से तीन नंबर पिन से ये पाँच वोल्ट मिल जाएगा और यहाँ से ग्राउंड मिल जाएगा और ये ग्राउंड इस यहाँ से मिल जाएगा। इसके बाद मैं इसमें स्पीकर के लिए कनेक्शन करने वाला हूँ। तो स्पीकर का कनेक्शन कहाँ पे होगा दोस्तों, देखिए यहाँ पे अगर आप गौर से यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि ये दोनों पॉइंट जो है स्पीकर आउटपुट के लिए है और यहाँ पे स्पीकर आउटपुट के लिए है। यहाँ पे लिखा भी होगा, देखिए आउट आर और आउट एल। तो यहाँ पे लेफ्ट और राइट स्पीकर को कनेक्ट करेंगे यहाँ पे। तो आइए यहाँ पे स्पीकर सॉकेट का मैं कनेक्शन कर लेता हूँ। तो ये रहा डुअल चैनल का स्पीकर सॉकेट। तो यहाँ पर मैं दोनों चैनल पे इस स्पीकर सॉकेट का कनेक्शन कर लेता हूँ। स्पीकर आउटपुट के लिए मैंने यहाँ पे स्पीकर सॉकेट का कनेक्शन मैंने कर दिया है। तो यहाँ पे 50 वाट प्लस 50 वाट स्पीकर इस पे आप यूज कर सकते हो। मैक्सिमम आप इस पे 100 वाट तक का भी स्पीकर इस पे यूज में ले सकते हो, क्योंकि ये जो आईसी होता है दोस्तों ये ब्रिज मोड पे भी आप यूज कर सकते हो और स्टीरियो मोड पे भी कर सकते हो। तो ये नॉर्मली हमारा स्टीरियो एम्पलीफायर है, तो ये दोनों ब्रिज मोड पे है और एक चैनल जो है 50 वाट और दूसरे चैनल 50 वाट आउटपुट करेगा। तो ये टोटल हमारा 100 वाट का ये एम्पलीफायर है। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे स्पीकर का भी हो गया है, बेस ट्रेबल का भी कनेक्शन हो चुका है। लास्ट में जो इसका कनेक्शन बचा दोस्तों यहाँ पे बारह जीरो बारह पावर सप्लाई का। तो यहाँ पे आप कोशिश करें कि पाँच से ऊपर ही जो एम्पियर होगा Transformer का वही यूज करें। हालांकि तीन एम्पियर एक एम्पियर वो भी चल जाएगा, लेकिन आपका साउंड का क्वालिटी बहुत ही ख़राब होगा। अगर आप पाँच एम्पियर से लेकर आठ एम्पियर तक का भी आप यूज करते हो Transformer बारह जीरो बारह का, बहुत अच्छा काम करेगा। नहीं तो आप बारह जीरो बारह पाँच एम्पियर का Transformer ये लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बारह जीरो बारह का कनेक्शन इसमें कर देता हूँ।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जिस प्रकार से बारह जीरो बारह का कनेक्शन यहाँ से निकला हुआ है, उसी प्रकार से यहाँ पे बारह जीरो बारह का कनेक्शन हो चुका है। तो दोस्तों, यहाँ पे लगभग टोटल कनेक्शन इसमें हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए, ये जो कनेक्टर है पाँच वोल्ट के लिए मैं यहाँ पे लगा दूंगा और ऑडियो आउटपुट जो यहाँ से करेगा तो पोटेंशियोमीटर में मैंने जो वायर लगाया था इसका कनेक्शन यहाँ पे मैं कर दूंगा। तो इस प्रकार से दोस्तों इसका कनेक्शन हो जाता है। दोस्तों यहाँ पे बेस टेबल में एक कनेक्शन जो है थोड़ा गलत हो गया था, जैसा मैंने आपको बताया था कि ये वाला इनपुट का है और ये वाला आउटपुट का है, लेकिन ये वाला इनपुट का है और ये वाला आउटपुट का है। तो आपको सिंपली क्या करना है कि ये वाला तीन वायर उठाकर यहाँ पे लगा देना है और ये वाला यहाँ पे लगा देना है, मतलब दोनों वायर को एक्सचेंज कर देना है। तो यहाँ पे मैं एक्सचेंज कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैंने एक्सचेंज कर दिया है। अब ये प्रॉपर काम करेगा, क्योंकि दोस्तों मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं कोई गलत इन्फॉर्मेशन दूँ, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में यहाँ पे इनपुट दे सकते हो और यहाँ से आउटपुट ले सकते हो, लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं गलत था। यहाँ से आउटपुट करेगा और यहाँ पे इनपुट करेगा, तो वायर को मैंने एक्सचेंज कर दिया है। तो आप इस प्रकार से इसको यूज में ले सकते हो। तो आइए हम इसमें सेटअप करते हैं, उसके बाद मैं आपको सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इसको सेटअप कर लिया है और यहाँ पर मैंने इस दोनों चैनल पे स्पीकर को कनेक्ट कर रखा है, जो कि दोनों स्पीकर बॉक्स मेरे साइड में है। तो आइए इसमें मैं पावर सप्लाई देता हूँ और सॉन्ग प्ले करके देखता हूँ कि ये जो हमारा बेस टेबल बोर्ड है इस एम्पलीफायर के साथ कैसा काम कर रहा है। तो यहाँ पर मैंने पावर सप्लाई दे दिया है और ये अभी हमारा एफएम मोड पे है।
Line in mode.
तो आइए इसमें सॉन्ग को प्ले करते हैं।
USB driver mode.
तो यहाँ पे सॉन्ग प्ले हो चुका है।
तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा Amplifier Board है काफ़ी अच्छा से काम कर रहा है और इस बोर्ड में मुझे थोड़ा सा हमिंग का प्रॉब्लम दिख रहा है। और ये जो प्रॉब्लम है दोस्तों इस आईसी का प्रॉब्लम है, क्योंकि क्लास ए बी में डिस्टॉर्शन थोड़ा टेन परसेंट के आसपास होता है। आप कितना भी कोशिश कर लें इसमें ऐसा प्रॉब्लम जो है थोड़ा सा रहता ही है। तो बाकी सब कुछ तो अच्छा ही काम कर रहा है। और वायरिंग में थोड़ा एक मिस हो गया था जो कि मैंने यहाँ पे आपको बता दिया था कि किस प्रकार से इसको एक्सचेंज कर लेना है, फिर ये आपको अच्छा से वर्क करेगा। और मैंने आपको यहाँ पे ये भी बताया था कि यहाँ पे जो दो रेक्टिफायर है इसमें आप एक ही Transformer से दोनों को कैसे चला सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।